नमस्कार वेलकम यॉल वन्स अगेन आप सभी काई पर फिर से स्वागत है जैसा कि आप सभी को पता है हमने बीएसी पार्ट थर्ड के लिए यॉनिट फाइफ शुरू करी हुई है और गेनिक केमिस्ट्री में जिसमें हमारे एमीनो एसेट्स चल रहे थे तिक है जैसा कि आप सभी को पता है कि हम और ग्रुश्र कंपलीट कर चुके हैं जिसमें हमने इमिनो एसेट्स का इंट्रोडक्शन पढ़ा है उनका क्लासिफिकेशन पढ़ा है और उनके मै्तर्स ऑफ फॉर्मिशन पढ़े हैं अमीनो एसेट्स के बहुत सारे मैफशन प्रेपरेशन थे हब अगे बढ़ाते हैं हम सबसे पहले हम देखने वाले हैं बहुत एक और ना फिसिकल प्रोपिटी तो पाए जाते हैं जैसा कि हम जानते हैं इस तरह से लिख दूं और इसमें क्या होता है अमीनो ग्रूप टीक है एलफा अमीनो एसेट्स की पढ़ रहे हैं क्योंकि आपके कोर्स में वह वी अलफा अमीनो एसेट्स ही यह और जितनी प्रेपरेशन की थी उन सभी में हमारे पास क्या फॉर्म सब्सक ledus Dia ababile थिसके साथ ही आप अगर हमणाम और तरुम सब्सक्राइब को तो कुछिस दरभ होगा जर्वरम क्रिस्टल में होते हैं क्रीसिक थोस में एक वे कैसे साथ हुआbig क्या थे ऐ होते हैं तो यह क्या होते हैं यह रंग आर अधैं क्रिस्टल थोस होते हैं जिनका घनात्व उच्छ होता है यह इनकी डेंसिटी हाई होती है और यह कैसे होते हैं क्रिस्टिली कमपाउंड होते हैं ठीक है यह पहला गुण हो गया अगर इनके गल्लांग की बात की जाए अगर कश्जली कम लिया थे उनकी गल्लांग होते हैं इनके गल्लांग बहुत उच्छ होते हैं нов तथा ये तथा ये अपने अपने गलनांग पर विघटित हो जाते हैं और दोसरह क्या देख जोते हमने इनके गलनांग लिए को कि ठोस हैं तो फिर क्या होगो इनके डीटिंग पोइंट बहुत ऊच्छताय के निए अपनी ऊपने तक हो लिए बिघटित हो जाएगा त्या अगर इनकी तीसर प्रॉपरिटी देखें तो यह कहां विले होते हैं तो इनका देखा गया है कि यह जलवा एलकोहॉल में विले होते हैं किन्तू एथर आदि कार्बनिक विलाइकों में एविले होते हैं ओम हं बिले होते हैं यानि कि यह वाटर और एपोलर सॉलवेंट्स हैं उनमें गोला जाए तो घुल्जाते हें लेकिन जो कार्विनीविले के जब उनको किसी ड्रिटार यह जाता तो फिर यह आसानी से गुल्ते नहीं ऐसा इनको देखा गया ह öPS स्प्लिंगें क्यों होते हैं कि विदूराई जो आज होते हैं अब आज को की आज क्या मतलब दीध्या और अज यहां पर दीध्या बन यह आप लोग ने फस्ट एर में पड़े होंगे दूइधुरू आगोन, दूइधुरू आगोन हम कहा निकालते हैं, जैसे हमारे पास HCl है, ठीक है, हम जानते हैं क्लूरिंग की विद्धू तरनात्मकता है, है से जादा होती है, इसलिए ये डेल्टा नेगिटिव और ये ड ये डेल्टा पॉजिटिव होता है, क्योंकि एलक्ट्रोनों को अपनी तरफ खीच लेता है, तो ऐसे मोलेक्योस में दूइधुरू बन जाते हैं, तो दूइधुरू आगोन वहां निकाल जाता है, जहां पर दूइधुरू क्रियेट होते हैं, तो यह तो आमने अमीनो एस जाते हैं, और क्योंकि एंनके डूइदुरू आगणके मान अफिक होते हैं, तो यह हैं थेकिन अब हम जो अगली फिजिकल प्रोपरटीज को फिजिकल प्रोपरटीज के तवर पर ही लेंगे लिएक्टॉल में आएगी नहीं वह एक अलग से टॉपिक है ठीक है क्या होता है अभी जैसा कि मैंने बोला इनकी दुईध्रु वागुन के मान के होते हैं उच्छों होत तो फिर यह दूई-दुबाग उनकी वो दिखा रहे हैं तो एक्चुल में एमीन ऐसिट्स जिस फॉर्म में हमने अब तक लिखते हैं उसमें एक्जिस्ट नहीं करते हैं जब हम उनको विलियन में भोलते हैं उनका विलियन बनाते हैं तो वह एक अलग ही फॉर्म में चले जा क्या होते हैं यह देखते हैं जो देखते हैं अब जैसा कि इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज कहती है जैसे पहला है यह क्रिस्टलिय ठोस होते हैं क्या है यह क्रिस्टलिय ठोस हैं तो आगर यह ईसे हैं इसमें केवल आमीन होटे तो आमीन हो लिक्विड दो छोड़ो लिक्विड लिक्विड भी निहीं क्या है इस स्ट्रेक्टर से तो एसा नहीं लगता कि इनको ठोस होना चाहिए तो फिर यह थोस क्यूं है नहीं पता चला ठीक है नूर्ममलघंग अगर चोलिक कंपरेंगर सेंगी कंपडरेंग takeажд में बहुत लख मेन बहुत ुक्छ है इनक घृत्यतर क्या और धैंजर, जयू ज्विक दिन बॉनक इनके मान लोग होते हैं ऐलकौहल जल जो कैसे विलायक हुते हैं दुरूभ यह होता ना ुपेस्फिन यानि कि जो जल और यह सब कैसे होते हैं और गुलते भी किसमें जबके हम जानते हैं समान समान को घोलता है तो ऐसे मोलेक्यूल को विले करेंगे जिन पर खुद चार्ड हो डाइपोल हो जैसे कि यहां पर चार्ज है तो ऐसे योगिकों को विले करेंगे ना जिन पर चार्ज ह यह सोलीशन नहीं को घानते हैं किया से खीक आ नहीं करते हैं कि अपक है कैसी Mercoshte समुन देखां फॉलिए को में तो यह एक्शुलमेन करते हैं घानते हैं क्या सा जम Impera, पर यहां पर तो इस फॉर्म में हो यह वाला जो ग्रूप होगा यह सके अमलीए व्यभार के लिए उत्तरदाई होगा किसके लिए यहां तो Carbosylate Group है na COH यह क्या करेगा यह एच प्लस ते आगेगा ओक्सीजन क्या करेगा अपने एलक्ट्रोनों को अपने तरफ खीच लेगा आपने तो O- बन जाये को यहां से क्या बाहर निकल जाएगा यहां से एच प्लस बाहर निकल जाएगा कौन निकलेगा यहां से बाहर कौन निकलेगा यहां से बाहर निकलेगा कौन एच प्लस ठीक है यहां से बाहर निकल गया है और यह एक फॉर्म में चेंज हो जाएंगे ठीक है क्या हो जाएंगे एक फॉर्म में चेंज हो जाएंगे कुछ ऐसी और CH ये तो बनेगा COO माइनस और यहां पर NH2 तो पहले से था एक H और ले लिया इसने तो ये हो गया NH3 प्लस या मैं ऐसे लिख सकते हूँ क्या बन गया ये ये बन गया NH3 प्लस और ये जो structure होती है इस ही को बोला जाता है रिटर आइनिक structure यानि कि जब हम इसको condition के अनर किसके अंदर होती है अबस्ता को इस ही को हम क्या बोलते हैं हम स्विटर आयन जब कोजिटीव और negativity चार्ज दोणों उपस्तित हो हैं तो इस structure को क्या बोलते हैं अच्छा एक structure ऐसा भी होता है जैसे पी प्लस CH2 या CS3 माइनस जो भी लगाव इस तरह की structure होते हैं तो यह जुटराइन नहीं होते हैं तुम तो को यहाँ पर भी positive साबने उसको बोलाय पर उसको उसको बुला जाता है अध। और अगर अगर रहें तो तो पॉजितिव और नेगिटिव चार्ज की बीच में क्या अधरा रहा है कार बना रहा है यानि और ऑल्टर्नेट एटम पर translated फिर नेटिव चार्ज यानि कि जब क्योंकि बहुत सारी जगा पर हम Zwitter Iron बनाते हैं और पढ़ते हैं तो यह छो structure होती है इसी को क्या बोलते हैं zwitter iron भी बोलते हैं इसे dipolar iron भी बोलते हैं क्या बोलते हैं dipolar iron भी बोलते हैं ठीक है तो यह होती है structure जुटर आयन और डाइपोलर आयन की तो हम यहां लिख सकते हैं तो जुटर आयन के बारे में हम लिख सकते हैं यह मिटा दू तो हम लिख सकते हैं एमीनो अमल जलिये विलियन में दूइद रूबी है दूइद रूबी है आयन लेखो दूइद रूबी है आयन के रूप में उपस्थित रहते हैं जिसे क्या कहते हैं जुटर आयन कहते हैं जिसे हम क्या कहते हैं जुटर आयन कहते हैं तो यह जो स्ट्रक्चर होगी इसी को हम क्या कहते हैं जुटर आयन कहते हैं तीक है अगर हम इसकी न्यूटरल स्ट्रक्चर से comparison करें तो वहाँ पर अम्लिय विवार यहां लिख देती हूं में और यहां पर है नहीं और थोड़ा समझते इनके बारे में अगर हम जुटराइन के तो अगर इस फॉर्म में यूट्रल फोट में तो अम्लिय विवार के लिए कौन उतर्दाई होगा सी ओ वएच ग्रुप यहां पर उल्टा हो जाता है अब भाई नाइट्रोजन नाइट्रोजन पर कैसा H plus iron क्या कर दे? त्याग दे तोरंफी अपना H plus iron त्याग दे और किसमें change हो जाए? NH2 में change हो जाए तो इसका मतलब हम लुक्त चांग्या होते हैं? जो H plus iron त्याग ते हैं और यहाँ पर H plus iron को हम त्याग रहा है? NH3 group तो यहाँ पर इसका मतलब है कि यह जो NH3 ग्रूप है अम लिए विवार के लिए यह उत्तरदाई है ठीक है और अगर इसके बात करें जिस पर इलेक्ट्रोनों की अधिक्ता होती है वो क्या होते है चार होते है क्योंकि वो सकते हैं तो गया दख रहा है ऑक्सीजन पर क्या है तो यह क्या कर सकता है और के चारी कद्ट्रोनों को दें किसी को ठीक है क्यों क्यूंस इसा थक बनाले करनेrez थो कि इन यहाँ पर लिख सकते हैं नितडरता विंगा उर्टाई ही ओग्या चारिये के चारिये गुण कहलो यहां फिर चारिये वियाभार के लिए यह उत्तर दाई होगा और अमलिये वियाभार के लिए यह उत्तर दाई होगा और क्यूंकि हम जानते हैं ammoniom i iron जो होते हैं!! हम लिक h प्रवल अमल नहीं होते हैं!! कैसे होते है दुर्वल अमल होते है ठीक है? और अगर इसकी बात करें आव तब बोलगे चलो यह तो धुर्वल अमल है लेकिन COO माइनस जहां पर भी डेटिव चार्ज आता है रहां जानते हैं वो प्रवल्चारी होते हैं जिन पर भी चार्जड इस्पीसीज होती हैं जैसे ओच माइनस लेलो ओच माइनस लेलो ओच माइनस लेलो ओच माइनस लेलो ठीक है यानि कि यह जितनी भी चार्जड इस्पीसीज होती है यह कैसे होती है प्रवल्चारी होती है तुरं ठीक है यह negative charge किसमें भाग ले रहा है? Conjugation में और Conjugation में भाग लेगा तो यह ऐसा हो जाएगा R, C, H, C अब यह O- हो जाएगा और यह double bond हो जाएगा और यहाँ पर NH3 positive इसका मतलब जो negative charge आपको oxygen पर दिखाई दे रहा है वो localized नहीं है localized नहीं मतलब एक ही atom पर उपस्थित नहीं है एक ही atom पर टिका हुआ नहीं है वो क्या कर रहा है? घूम रहा है लगाता है एक oxygen से दूसरे oxygen पर दूसरे oxygen से पहले oxygen पर तो इसका मतलब अगर negative charge Conjugation में भाग ले रहा है तो इसका मतलब आसानी से अविलेवल नहीं होगा H-plus के लिए और अगर आसानी से अविलेवल नहीं होगा तो इसका मतलब यह प्रवल चारिय व्यवार भी प्रदर्शित नहीं करेगा तो इसलिए कहते हैं कि जो हमारी amino acids होते हैं वो दुरुबल अमली और बहुत दुरुबल चारिय व्यवार प्रदर्शित करते हैं और यह सब कुछ हम यहां से explain कर सकते हैं कि क्यूं दुरुबल अमली यह दुरुबल चारिय हैं क्योंकि यहां पर अमली व्यवार किसकी वज़े से NH3 Mandalues की वज़े से चारिये वेवार किसकी वज़े से CO, माइनस की वज़े से और ये दोनों इसी वज़े से दुरवल अमली और दुरवल छारिये होते हैं दूसरी चीज हम यहाँ explain कर सकते हैं कि इनके गलनांक और कृतनांक क्या होते हैं बहुत उच्छ होते हैं और ये crystal-yate thos होते हैं थो जैसा कि आप लोग नै का होता है क्रिस्टल्द ग्रल्ट लेता है ऑझनelse, जासे जालक क्रिस्टल कहते है तो यह जालक किस की वज़े से बने positive और negative charge की बज़े से इनका traction बहुत जादा था तो यहां पर भी तो charged species है यहां पर भी तो positive और negative charge है और positive और negative charge है तो यह क्या करेंगे अपने जैसे molecules को attract करेंगे और attract करेंगे तो किसका निर्मान करेंगे crystal का निर्मान करेंगे और हम जानते हैं जहां क्रिस्टल होता है जहां traction स्ट्रक्ट्टिर में नहीं नहींत ex-polis Oranadox के बात करें तो दुरूप नहीं नहीं को मतलब इनके दूइद्रुवागुण तो हाई होने बनते ही हैं तो इस आधार पर यान की हम कह सकते हैं कि जुट्य राइन इस्ट्रक्चर जो होता है उससे हम इनके सारे जो इतने भी फिजिकल प्रॉपर्टी हैं वो सारी explain हो जाती है इसलिए हम कहते हैं कि ये किस में करता है solution के अंदर जिटर आइनक स्ट्रक्चर में exist करता है पहले इतना नोट कीजिए इतना नोट कीजिए फिर आगे चलते हैं तो हम यह लिख सकते हैं जुटे राइनों के बारे में जैसे जुटे राइन क्या होते हैं जैसे र,ch,coo- हो वह अपर और nh3 प्लस होगा यही तो कह लाता है जुटे राइन तो इसके बारे में हम लेख सकते हैं कुछ पॉइंट्स लेख सकते हैं कि जुटराइनिक जुटराइनिक सनरचना में कौन एनच 3 प्लस एनच 3 प्लस अमलिये व्यभार अमलिये व्यभार के लिए उत्तरदाई होता है जबकि COO- चारिये व्यभार के लिए उत्तरदाई होता है पहला पॉइंट लिए लिख सकते हैं अमलिये व्यभार एनच 3 प्लस की वज़े से चारिये व्यभार COO- की वज़े से नेक्स पॉइंट हम लिख सकते हैं जुटराइन के बारे में कि एनच 3 प्लस एक क्या होता है दुर्वल अमलिकी तरह व्यभार करता है इसी प्रकार COO- का रिनात्मक आवेश संयुग्मन में भाग लेने के कारण आसानी से उपलब्द नहीं होता इसलिए यह दुर्वल चारिये व्यभार प्रदर्शित करता है इसलिए तो कहते हैं जो अमीनो एसिट्स होते हैं वो बहुत दुर्वल अमलिये और बहुत दुर्वल चार होते हैं दुर्वल अमनलीये व्यवार होता है उनका उनको दुर्वल चा스크 कि वज़े से इस्थरी प्लस च्हार यह व्यवार किसकी वज़े से वो माइनस की वज़े से उवेधर्मी इसलिए इनको एक और नाम से जाना जाता है जो कि यह एमफो लाइट क्या बोला जाता है इनको एमफो लाइट तो हम यह लिख सकते हैं कि यह जुटेर आईनि सनरचना को एमफो लाइट एमफो लाइट भी कहते हैं क्यूंकि यह अमल तथा छार डोनों के साथ डोनों के साथ अविक्रिया कर सकता है ठीक है तो यह जुटेर आईनिक सरचना इसको हम एमफो लाइट के नाम से भी जानते हैं क्यूंकि इसमें एसेडिक और बेसिक दोनों तरह के ग्रूप होते हैं इसलिए अमल और छार दोनों के साथ क्या कर सकता है अभिक्रिया कर सकता है ठीक है एक और स्वात भाथ जो आपको जानने चले जुट आराइन के बारे में कि जलिये विलियन में लेते हैं तो जलिये में उत flips इसलिए को उनके रूप हैं अलग-अलग तरह के रूप हैं जो अमीनो अमल विलियन अवस्था में प्रदर्शित करते हैं कौन-कौन से रूप है चलो मैं इसको यहां लिख देती हूं इसको यहां पर है NH3 प्लस यह तो है जिटराइनिक सरचना अब मैंने क्या का कि इसकी दो और रूप है यानि कि जो एमीनो अमल होते हैं विलियन अवस्था में तीन तरह की फॉर्म में पाए जाते हैं जो कि डिपेंड करती हैं विलियन की प्यज पर जो हमने विलियन लिया है उसकी TH क्या है है प्येज तो आफ जानत ही होंगे भाHHH ना कि साथ से कम होगी तो अमलिय होता है फ्यलियन साथ लिकिन अगर हम माध्यम कौन उपस्थित होगा 28th साथ से conception होगी तो माध्यम कैसा होगा 6-ी होगा और 6-23 उसकी में बढ़ा दूँं जिस विलियन में इसक़ ले रख जैसे हम billion में डालेंगे amino acid को जैसे हम billion में गोलेंगे या जल में बनाएंगे तो गुल जाएगा तुरंत amino acid और किसमें आजाएगा जुटराइनिक फॉर्म में आजाएगा ठीक है फिर उस billion के अंदर मैं थोड़ा अमली मिला दू है अमली मिला दिया तो medium कैसा हो गया में ब ​ इसके अंदर मिला दिया है चम उना दिया मीडियम होगा और تم year actor प्या हो जाएगी प्या किस से साथ तो अमली है खर दिया प्यत साथ से कम कर दि तो क्या होगा अमलीय माध्यम में क्या होगा हो कोो लेगा positive charge to H plus नहीं ले सकता क्योंकि यह भी positive है और positive positive तो नहीं ले सकता ना तो कौन लेगा वहton negative positive लेगा यानि कि जो सी O O minus है क्या कर लेगा H plus को accept कर लेगा और इसमें चेंज हो जाएगा RCH यहां पर NH3 positive और यह क्या हो जाएगा COOH तो अगर हम VILLION की pH बढ़ा दें क्या करदें? जिस VILLION में हमने इसे लिया है amino acid को अगर हम उसकी pH बढ़ा दें तो यह इस form में चला जाता है तो यह इस form में चला जाता है पता कैसा चलेगा? आपके पास क्या proof है कि यह इस form में जाएगा? जब हम यह जो आपका नेक्ट काम याद रखेंगे अपनी दिotes तो यह सुजह होगी जब हमने और पी हैच को बढ़ा दिया लेकिन अगर ऍविलियन में और में चाहरा साही दाला नंगी होगा यह बढ़ साथे और छार्ग के पास क्या होता है और और मैनस का काम क्या है 820 इस Jackie करेगा नहीं कि मैनस मायनस को लेना और वहशी लेगा तो यां से अगर जुक्तितु हैं कि या फॉर्म हैं किस प्रмотр tीप तो झिस जली समय में हुझो लिया है अगर ऑब घुर यह लिए उसका सब्स उसकाल काए यह ंगा विल्य लेकिन अगर समय तो यह वाला जो इस फॉर्म में चेंज हो जाएगा और अगर इस फॉर्म में चेंज हो जाएगा तो इस पर कैसा चार्ज है तो यह सारा जाकर कहां पर जमा जाएगा नेगेटीव वाले इलेक्ट्रोड पर जाकर जमा हो जाएगा तो अगर नेगेटीव इलेक्ट्रोड पर आपको कुछ मिल रहा है इसका मतलब के वो कौन सी फॉर्म में एक्जिस करता है अगर इसका उलेक्ट्रो प्वेसिश्bern करें इसमें क्या मिला दिया है चारी विलियन लिया है इसमें दो इलेक्ट्रोड लगा देंगे पॉजिटिव और नेगिटिव इसमें विद्युधारा पास करेंगे तो जब हम जानते हैं चारी अवस्था में ये किस फॉर्म में होता है और माइनस होगा तो जब विद्युधारा प्रवाइड करेंगे तो कौन से उलेक्ट्रोड पर जाकर जमा हो जाएगा ये पॉजिटिव उलेक्ट्रोड तो अगर पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पर आपको कुछ मिल रहा है तो ये क्या होगा चारी ये विलियन इसका मतलब य यह हमको एलेक्ट्रोफोरेसिस से पता चलता है ठीक है लेकिन अगर यह वाली मालो हमने प्याइट चींजी नहीं की साथ रखी न्यूट्रल रखी ना बड़ अमल मिलाया ना चार मिलाया विलियन जैसा था वैसा रखा न्यूट्रल ठीक है तो यह कहां जाएगा को लेकर इलेक्ट्रोफोरेसिस कराऊंगी तो इसका इलेक्ट्लफोरेसिस नहीं होगा और यही जो फॉर्म होती है यसी से हम इसका क्या निकलते हैं आईसो होता है वो हम बाद में explain करेंगे ठीक है तो हम प्रूफ भी कर सकते हैं कि यह दोना फॉर्म सच में exist करती हैं या नहीं और बाद में देखेंगे सबसे एंड में आईसो एलेक्रिक पॉइंट को निकालना कैसे निकालेंगे आप अमीनों अमनों के लिए आईसो एलेक्रिक पॉइंट फिलाल तो आप इतना नूट कीजिए जल्दी से लिटर आइनों के बारे में तीन फॉर्म में exist करता है अगर पी एच जगम होगी तो इस फॉर्म में रहेगा पी एच जाद होगी तो इस फॉर्म में इसलिए ओवरल यहां पर पॉजिटिव और नेगिटिव चार्ज है लेकिन ओवराल ही क्या रहेगा और यह जो इसी से जो इस्टरक्चर होती है वही से हम isoelectric point को डिकालती है decide करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं isoelectric pH साथ पर निकाला है तो इसका isoelectric point साथ हो जागा, नहीं वो pH पर नहीं depend करता है, वो pka value पर depend करता है, किस पर depend करता है pka pka, या फिर कहलो, pka क्या होता है, minus log k a, तो कहलेंगे k a pka की value पर depend करता है, अब k a क्या होती है, आप जानते होंगे, 12th में आप नहीं है, या BST में अभी काफी दगा सीखे होंगे, जो अमल होते हैं, जो equilibrium में है, अमल क्या करते है, h plus और, जैसे hx लिया है, तो h plus और x minus में तूट जाएंगे, तो इनका जो हम equilibrium constant लेते हैं, ठीक है, वो होता है k a, और उसका negative log लेंगे, तो क्या निकल कर आएगा, pka, तो जो आई सो अब हम देखेंगे, अमीनों अमलों की रास्ताइनिक अभी किया है, अब तक तो हम बहुत तक बुन चल रहे थे, जुटराइनिक स्ट्रक्चर पढ़ लिया, जो की important है, पूछ सकता है आपसे जुटराइनिक सरचना के वारे में, अब हम देखेंगे, रास्ताइनिक, गुणों के बारे में, रास्ताइनिक गुण, यानि कि इनकी रास्ताइनिक अभी किरिया है, जस्ट बिकॉज हम जानते हैं, अभी अभी हमने देखा, कि जो एमीनो एसेड होते हैं, आर एच, स्वरी, आर, सी एच, सी ओ ओ ओ एच, और एनेच टू, ठीक है, तो दो तरह के सिंपल मौली की उसे ह सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं किसकी वजय से अमीनो समू की अविक्रिया है तो जो हम पढ़ने वाले हो किसकी वजय से सबसे पहले अमीनो समू के कारण अविक्रिया है कि अमीनो समू के कारण कौन कौन सी रियक्शन यहां पर होंगी सबसे पहली जो रियक्शन हम देखने वाले हैं वो है किसके साथ अमले के साथ किसके साथ अमले के साथ अकार्बनिक अमलों के साथ अकार्बनिक अमलों जैसे HCl, H2SO4 इस तरह के अकार्बनिक अमलों तो देखा गया है कि ये जो अमिनो अमलों होते हैं ये अकार्बनिक अमलों के साथ लवन का निर्मान करते हैं, लवन का निर्मान करते हैं, क्यानिका क्या मतलब है लवन कैसे बनाएंगी? बही कोई amino acid है मान लो यह है CH COOH और यहां पर क्या है NH2 इसके पास क्या होती है बही loan pair मान लो हमने कोई अमली लिया है कौन सा लिया है HCl और अमल का काम क्या होता है H plus sign देना अमल का काम क्या होता है H plus तो यह होगा positive और यह क्या होगा क्या है है CH Soyme strengthenる need और यहां पर हो जाएगा अन ही दो फृष्च पॉलिए इसको कौन बैलेंस करेगा इसको क्या है ऐना लंद नियुक्त लिसे क्या बना लिए कि लएगा वोन तो यहां पर नगिए च्छ लगादिया और जैसे H लगा दिया किसमें चेंज हो गया Glycine में कौना अमीनो ऐसल बन गया Glycine बन गया तो हम इसको बोलेंगे कौन सा लबण बनेगा यह Glycine का लबन बनेगा क्या है यह Glycine लबन है यह यहों कहे तो Glycine hydrochloride है क्या बनाएई ग्लाइसीन हाइड्रो क्लोराइड बना ठीक है तो बहुत सिंपल रियक्शन है इसमें मेकैनिजम तो कुछ है ही नहीं और यही चीज अभी मैंने बताई थी कि जो अमलिये विलियन होता है तो इसी फॉर्म में तो एक्जिस्ट करता है वो है ना लवण की फॉर्म में तो एक्जिस्ट करता है इसी तरह की फॉर्म में तो रहता है ठीक है तो यह सीदी सी रियक्शन है दूसरी है दूसरी है अलकिली करण अभी करिया क्या होगा माललो हमने गलाइस एलानी लिया है अगसवार कौण सा इमीन अजटी लिया है थीक है इसका अधिली करण कराना है किली कराना पड़ेगा तो इसकी किसी AP Glide से औरकाली करन कराना है तो लगाल हेलाइट से अभी करानी पड़ेगी बहुत बार देखियोंगी आपने अलकाल हेलाइट के साथ अभी कराते हैं ठीक है? किसी चार की उपस्तिती में OH- ठीक है? चार का काम क्या होता है बहिए? ऐसे लखूं OH- का काम क्या होगा, 6 का काम 6 का काम होता भी proton को लेना जैसी proton लेगा, इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा negative chart, तो यह क्या बनेगा यह कुछ हैसा बनेगा, CS3, CH COOH, और यहाँ पर NH, और इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा minus, हमारे पास क्या है, Rx carbon और halogen के बीच में bond है, किसकी विद्यो त्रिनात्मकता जादा होती है halogen की विद्यो त्रिनात्मकता जादा होती है तो यह delta minus और यह कैसा होगा delta plus, तो यह attack कर देगा negative charge carbon पर, और यहाँ से कौन निकल जाएगा, X minus ठीक है, और यह किस में change हो जाएगा यह change जाएगा, CS3 CH, COOH और यहाँ पर N एक तरफ तो H जुड़ा हुआ और एक तरफ क्या जुड़ा हुआ है R ग्रूप जुड़ा हुआ है तो इसका क्या हो गया, NH2 ग्रूप जो था mean ग्रूप उसका क्या हो गया, अलकली करण हो गया क्या हो गया यहाँ पर, अलकली करण हो गया तो इसको हम क्या बोलेंगे ठीक है तो यहाँ पर क्या हुआ है अलकली करण हो है, तो इस तरह से हम इसका अलकली करण करा सकते हैं note किजिये फिर आगे डेक्शन्स दिखते हैं से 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 सिंप टय सिंप है इस तो सिंपल स्वीट स्वीट सी जोड़ी सी रियाक्शन से यहाज़ा मेलत। धुरूर्ण है नहीं तो जैसे हमने एल्चली करण्ड कराई है, वैसे हम क्या कर सकते हैं? क है एस्पिली करण्ड कर है आपको इसकी लेगी लेगा है कि जब जाता है क्या बनता है डिखते है कोई कौन से लिया कौन से ली कॉलिन ले ले लेते हैं ली यह लारी हूं के साथ क्लोराइड है यहां पर नाइट्लो जन लोन प्र यहां पर यहां ग्रॉब है हम जांते हैं एक यह क्रन फ़र सह फना क्योंकि कrative पर इलेक्ट्रोनों की कमी होता है एलेक्ट्रोफिलिक होता है कारवन और यहां थे पर जायगा यह ज्या क्वेयर पर Gold carc meant और यहां से क्या भूनीकल जैगा शेयर ग denominator CO CS3 जुड़ गया और जैसे ही nitrogen 4 bond बनाएगा कैसा 4 जा जा जाएगा वही positive 4 जा जाएगा यहां से कौन निकला था CL- निकला था यहां से क्या ले लेगा CL- H प्लस ले लेगा और यह bond का shift हो जाएगा nitrogen पर तो यहां से कौन भार निकल जाएगा minus HCl HCl तो क्या हो जाएगा बाहर हो जाएगा और यह change हो जाएगा CS3 CH COOH और यहां पर हो जाएगा NH और साथ में क्या जुड़ जाएगा इसके साथ CO CH3 तो NH CO CS3 बन जाएगा इस group को हम AC से भी represent करते हैं किस से AC से तो हम इसको ऐसे भी और यह क्या बन रहा है एसीटल क्लॉराइड बन रहा है एलानीन का तो यह क्या हो जाएगा एसीटल क्लॉराइड ओफ एलानीन क्या हो जाएगा एसीटल क्लॉराइड ओफ एलानीन यहां फिर इसको हम लिख सकते हैं एसीटल ओफ एलानीन क्या बनेगा है जब acid chloride के साथ करा है हम जानते हैं एसी ऐसी झी कराना हो तो यह equivalent हम आसे ठिलोराइड यूस्ट करते हैं और दूसरा हम कुछ झाल बी यूज़ कर सकते हैं तिGreen थ्थक करते हैं यहां पर यह उपर जाएगा नीचे आएगा और यह से बाहर निगल जाएगा सी ओ ओ माइनस भाहर हो ओ नगा यह बन गया सीएस थ्री सीच ऑर यहां पर कौन जुड़ा हुआ है सीडवल बॉंड ओ सीएस त्री जैसे ही नाइट्रोजन यहां पर एनच और एक और एलड़ यह के साथ जैसे ही nitrogen बनाएगा कैसा चार्ज आ जाएगा positive बाहर कौन निकला है CS3 COO- यह माइनस क्या करेगा यह से positive charge ले लेगा sorry proton ले लेगा और proton ले लेगा तो यह क्या change जो जाएगा यह change जो जाएगा CH3 CHCOOH और नीचे बन जाएगा NH H और वही एंचहसी ही साथ में बाहर कुन निकल दोतरीक इसकर सकते या तो consig глаз के साथ सिमपल रियक्षन है नलदी से जल्दी से नोट कीजिए अगे चलते हैं अगर हम इसकी रियक्शन कराएं किसके साथ फॉर्मिल डिहाइड के साथ फॉर्मल डिहाइड के साथ अभी करिया ठीक है तो क्या होगा भई अगर हम इसकी रियक्शन फॉर्मल डिहाइड के साथ कराएंगे तो यहाँ पर संगनन होगा तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि फॉर्मल डिहाइड के साथ यहाँ संगनन द्वारा फॉर्मल डिहाइड के साथ यहाँ संगनन द्वारा मिथलीन व्यूत्पुन बनाता है क्या करता है मिथलीन डेरिवेटिव फॉर्म करता है कैसे होगा भी बहुत सिंपल रियक्शन है इनके तो आप खुद भी कर सकते हो मैं ना भी बता उँ तब भी कर सकते हो बही ऑन पर क्या होगा यहा से व थैज़ और यहां से ओ संगनन होगा करनेंशेशन होगा तो H2 तो बाहर निकले गई वही तो शॉर्ट पर में यहां लिख सकते हैं माइनस बाहर कैसे निकलता यह आपको बहुत बाहर हम बहुत सारी में दिखा चुके हैं तो यह आप इतना तो आप कर नहीं सकते थे क्या होगा माइन और चट्यां यहां पर दोड़ा हुआ है कि यहां पर एस्ट्रव और यह इस अग को तो क्या बोलते हैं मिठिलीन बोलते हैं तो यह क्या बन गए यह अमीनल इसेट चाहिए। यह अधिलीन एमीन ऐसीड बन गया है। तो यह कुछ रही एक्षिंस हैं जो हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्ट्टर में इतना ही। Thank you so much.